हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे cpu के बारे में। cpu के अंदर कौन-कौन से पार्ट्स होते हैं और उसका क्या स्पेसिफिक वर्क होता है। तो आज हम इसी टॉपिक को पूरा कवर करेंगे, तो बने रहिए हमारे साथ। मेरा नाम है harsh kumar और आप देख रहे हैं the harsh tech। ये शुरू करते हैं। पहले हम इस, इसके बोनेट को खोलेंगे। मैंने इसको बोनेट के पहले स्क्रू निकाल लिए थे, तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहले हम बात करते हैं मदरबोर्ड की। तो ये है हमारा पूरा मदरबोर्ड का सिस्टम है। आप वायर देख सकते हैं, तो पूरे आपको वायर को हम बताएंगे कि क्या है क्या नहीं है। पूरे पार्ट्स को हम चाहेंगे तो खोल के बताएंगे, उसके लिए आपको पूरे वीडियो में बने रहना होगा। तो चलिए, तो पहले तो हम ये बताते हैं कि आपको ये harddisk है। harddisk हमारा परफॉर्म करता है हमारे पूरे जो हमारा पूरा सिस्टम होता है वो, मतलब जैसे कि जितना भी हमने गाना वगैरह, सॉन्ग, मूवीज़ वगैरह हमने डालते हैं तो हम हमारे इस harddisk में ही जाता है। और जो हमारा विंडो होता है, जो हमारा विंडो होता है computer में, विंडो 8 हो, एक्सपी हो, 7 हो, 10 हो, सब इसी में होता है। तो चलिए मैं आपको इसको दिखाता हूँ। तो देख सकते हैं आप कि एक ये मेन सप्लाई होता है और एक ये डेटा सप्लाई होता है। इस, इसी के वजह से हमारा पूरा डेटा हमारे cpu में स्टोर होता है। तो ये हमारे यहाँ पे कनेक्ट होता है, आप देख सकते हैं, जूम करके दिखाइए जरा, यहाँ पे कनेक्ट होता है, ये एकदम कॉर्नर पे कनेक्ट होता है। मैं इसका वीडियो बनाऊंगा, अगले, अगले वीडियो में बताऊंगा मैं आपको कि कौन सा पार्ट कहाँ लगा होता है और उसका क्या मतलब क्या परफॉर्मेंस होता है। तो आज मैं आपको बस इतना बताऊंगा कि ये है हमारा harddisk, जो ये कवर पैक में आता है हमारे computer में, और इसका यही काम होता है कि ये पूरा सिस्टम का मतलब जितना भी स्टोरेज है सब इसमें ही होता है। तो चलिए हम इसको करते हैं साइड, इसका केबल निकाल के हम इसको साइड ही कर देते हैं। इसका काम हो गया है। अब मैं आपको दिखाता हूँ cd reader, मतलब कॉम्पैक्ट रीडर, जिससे हम अपने जैसे कि पुराने ज़माने में ये होता था कि हमारे मतलब computer में पेन ड्राइव नहीं, मतलब इससे से हम अपना cd डालते थे और जितना भी डेटा था हम अपने computer में स्टोर करते थे। तो चलिए मैं आपको अब इसके बारे में बताता हूँ। तो इसमें भी एक मेन सप्लाई होता है, एक स्टोरेज सप्लाई होता है। स्टोरेज सप्लाई वहीं जाता है जहाँ पे हमारा harddisk का सप्लाई जाता है, दोनों का स्लॉट बगल में ही होता है। तो मैंने पहले ही कहा था आपको इसका वीडियो हम बाद में बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो मैं आपको इसके बारे में बताता हूँ। चलिए, ये देख सकते हैं हमारा कॉम्पैक्ट रीडर है। ये इससे हम इसको कंट्रोल करते हैं, इस, इससे क्लिक करने से अंदर बाहर होता है। ये एलजी कंपनी का है। तो चलिए आप इसके बारे में भी जान गए होंगे। जिसे भी करते हैं हम साइड, तो बताते हैं smps के बारे में। P S, smps हमारा वो function होता है कि इससे ही जो हमारा दो, दो सौ वाट का, दो सौ वाट का जो हमारा मैक्सिमम जो सप्लाई है वो हमारे पीसी को पहुंचता है। तो ये पावर सप्लायर भी इसको कहते हैं। ये हमारे पावर को सप्लाई करता है पूरे सिस्टम में। तो चलिए मैं इसके बारे में थोड़ा डिटेल में बताता हूँ, इसे ओपन करके दिखाता हूँ कि ये कैसा होता है। यहाँ पे मेन प्लग लगता है और ये गंदा हो चुका है, लेकिन कोई बात नहीं, आपको समझाने के लिए बहुत अच्छा है। ये हमारे सप्लाई को हमारे computer, हमारे cpu में, हमारे पूरे सिस्टम में भेजता है और यहाँ से ये कनेक्ट होता है और पूरे सिस्टम में जाता है। तो चलिए motherboard के बारे में बताता हूँ, इसको हटा लेते हैं साइड। तो यह हमारा पूरा मदरबोर्ड है। अब इस मदरबोर्ड को जैसे कि ये देखिए, आप सोच रहे होंगे कि इसमें cpu कहाँ है। तो cpu दोस्तों इस फ़ैन के नीचे होता है। ये फ़ैन इसलिए रहता है कि हम अपने cpu को हीट होने से बचा सके। हीट के लिए एक और होता है जो मैं आपको अगले वीडियो में कवर करूँगा, पूरे इसके बारे में, सिस्टम के बारे में, कौन सा केबल कहाँ कनेक्ट होगा, कौन सा चीज़ किसके लिए होता है। जैसे कि आप देख सकते हैं ये किसके लिए होता है, ये किसके लिए होता है। ये तो आपको पता है ये रैम है, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये रैम है हमारा। ये आप देख सकते हैं ये हमारा रैम है जो हमारे पीसी को स्मूथ वर्क करने में काम आता है। तो चलिए इसको भी हम करते हैं साइड। और बता दिया कि आपको मैं ये पूरा सिस्टम अपने अगले वीडियो में कवर करूंगा, कौन सा चीज़ कहाँ लगता है, कौन सा फंक्शन क्या है इसमें। तो चलिए अगले वीडियो के लिए वेट कीजिए। तो आपको मैं एक चीज़ बताना भूल गया कि यहाँ पे एक पुराने ज़माने में हमारा यूज होता था floppy disk. Floppy disk के बारे में आप जानते होंगे, वो यहाँ पे हमारा फंक्शन था जो floppy disk तो अब ख़त्म हो गया है, तो इसका वर्क ख़त्म हो गया है, तो इसे हमने हटा दिया है। लेकिन अभी भी हमारे पास floppy disk है, मैं आपको निकाल के दिखाता हूँ। तो देख सकते हैं आप यहाँ पे कि हमारा ये floppy disk है। यहाँ पे से हम floppy disk इसको भी हम इसी से कंट्रोल करते थे। यहाँ पे हम floppy disk उसको डालते थे और यहाँ से ये रीडिंग लेता था, जैसे हमारा ये, जैसे हमारा ये जो हमारा कॉम्पैक्ट रीडर करता था वैसे सेम ये करता था। इसमें cd लगता है और इसमें हमारा floppy disk लगता था। तो दोस्तों ये है हमारा पूरा वीडियो। तो चलिए अब हम इसको बाइंड अप करते हैं। और आपको अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और उस छोटे भाई को सपोर्ट करना ना भूलें। धन्यवाद।